अस्सलाम फ्रेंड्स, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सभी फ्रेंड्स खैरियत से होंगे। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पाकिस्तान टीम का वर्ल्ड कप का स्क्वाड जो अनाउंसमेंट हुआ है, तो Shoib Akhter जो है वो इस स्क्वाड से खुश नहीं है, तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है वो इस स्क्वाड को लेकर जो है वो बातचीत की है और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में दिखाई दे रहे थे। इसके बारे में डिटेल में आज बात करेंगे कि किन प्लेयरों की सिलेक्शन पर उनको एतराज़ था, किस वजह से वो गुस्से में थे, इसके बारे में मुकम्मल डिटेल देंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आपको ऐसी वीडियो मिलती रहे। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हम आपको बता दें कि पाकिस्तान के फास्ट बॉलर Shoib Akhter का वर्ल्ड कप के स्क्वाड के बाद जो है वो उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, तो उनसे सवाल हुआ वर्ल्ड कप के बारे में, तो उन्होंने कहा कि दो से तीन ऐसी सिलेक्शन हैं जो नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन जो है वो कोच और कप्तान और सेलेक्टर और चेयरमैन की जो होती है कुछ ना कुछ उन दोनों की जो चलती रहती है इन सभी लोगों की, तो इसलिए उन्होंने हसन अली की सिलेक्शन और जो ज़मान खान होना चाहिए था हसन अली की जगह पर, इस बात पर उन्होंने एक सवाल उठाया है। और दूसरा सवाल उन्होंने ये उठाया है कि जो नवाज़ की जगह पर इमाद वसीम की सिलेक्शन होनी चाहिए थी।